हेलो दोस्तों, trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज इस video में हम बात करने वाले हैं PNB Housing फाइनेंस के बारे में। बहुत बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है PNB Housing फाइनेंस की तरफ से, वो न्यूज़ डिस्कस करेंगे और इसमें टेक्निकल लेवल क्या कहते हैं, अभी इसमें और भी तेज़ी बनी रहेगी या गिरावट शुरू हो जाएगा, सारी चीज़ें आज डिस्कस करेंगे इस video में। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के और भी वीडियोस के लिए अभी आप इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हमेशा प्रेस करके रखिए और हाँ दोस्तों मेरे लिए सिर्फ एक लाइक कर दीजिए, ये बिल्कुल फ्री है और आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं डिटेल्स में PNB Housing फाइनेंस के बारे में। दोस्तों आज है 31 मई 2021 और आज बारह बजकर अड़तीस मिनट हुए हैं अभी टाइम, और आज PNB Housing फाइनेंस का शेयर प्राइस चार सौ बयालीस रुपये पे ओपन हुआ था और यही इसका लो था। उसके बाद इस स्टॉक ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और यहाँ पे चार सौ पच्चीस रुपये पैंसठ पैसे का अपर सर्किट यहाँ पे देखने को मिला था, हाई बनाया था चार सौ पच्चीस रुपये पैंसठ पैसे का और यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला है और अभी सत्तासी रुपये साठ पैसे का ग्रोथ इंट्राडे में आज हमें देखने को मिला है। बहुत बड़ी अपर सर्किट है और न्यूज़ भी ऐसी धमाकेदार है। Delivery percentage last trading session में 42, 36, 31 मतलब 35 से 40 परसेंट तक का यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज हमें देखने को मिला है। रिटर्न की बात करूँ तो पिछले एक साल में बेहतरीन रिटर्न देखने को मिला है हमें। सिक्स मंथ में 38 परसेंट और थ्री मंथ में 19 परसेंट, वन मंथ में 41 परसेंट। रिटर्न बहुत अच्छा है, भले ही लॉन्ग टाइम पे यहाँ पे दो साल में हमें निगेटिव देखने को मिल रहा है, लेकिन बहुत अच्छा रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है यहाँ पे। अब दोस्तों ये है वो न्यूज़ जो आज निकल कर आया है और जैसे ये न्यूज़ आया है भयंकर तेज़ी इसमें देखने को मिली है। PNB Housing फाइनेंस का जो बोर्ड मीटिंग हुआ था जिसमें वो लोग फंड राइजिंग करने की प्लान कर रहे थे, फंड इकट्ठा करने के प्लान कर रहे थे, तो वो बोर्ड की तरफ से अप्रूव्ड हो गई है और ये चार हज़ार करोड़ जो है इकट्ठा करने वाली है, जिससे कंपनी को ग्रोथ करेंगे, कंपनी का बिजनेस बढ़ेगा। तो ये डेफिनेटली बहुत बड़ी और बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है यहाँ पे इसके शेयर धारकों के लिए। इसी वजह से आज इसमें भयंकर तेज़ी हमें देखने को मिली थी। चलिए दोस्तों इतना ही काफ़ी नहीं हमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए इनके कुछ क्वार्टरली रिजल्ट्स को भी जानना ज़रूरी है। अगर मैं क्वार्टरली रिजल्ट देखूं तो हमें लास्ट क्वार्टर में यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर गिरावट देखने को मिली है इसके सेल्स में भी और ईयर ऑन ईयर भी। लेकिन अब हम नेट प्रॉफिट देखते हैं तो अगर मैं क्वार्टरली नेट प्रॉफिट की बात करूं तो यहाँ पे 127 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था बैंक को।
ये कंपनी को, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी को। उसके बाद यहाँ पे देखिए 127 करोड़ का लास्ट क्वार्टर में, और यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर भले ही हमें गिरावट देखने को मिल रहा हो, लेकिन ईयर ऑन ईयर देखिए तो बहुत अच्छा जंप किया है। लास्ट क्वार्टर में पिछले साल मार्च 2020 में यहाँ पे नेगेटिव रिजल्ट देखने को मिला था, वहीं इस साल पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिला है। तो यहाँ पे एक बड़ी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। अब इसके रिजल्ट जो है अच्छे आ रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। तो दोस्तों ये सात हज़ार तीन सौ पैंसठ दशमलव एक शून्य करोड़ की एक स्मॉल कैप कंपनी है और यहाँ पे अर्निंग पर शेयर पचपन रुपये छब्बीस पैसे है और यहाँ पे पी रेशियो है सेवन पॉइंट नाइन टू और इंडस्ट्री का है forty seven point seven eight. तो यहाँ पे बहुत कम ही है इसका पी रेशियो, बहुत कम प्राइस में मिल रहा है। कंपनी का जो पी रेशियो कम है, इंडस्ट्री का बहुत ज़्यादा है, उस हिसाब से पाँच सौ तीस रुपये बुक वैल्यू है। अभी भी कोई घाटे का सौदा नहीं है, पाँच सौ पच्चीस रुपये रेट चल रहा है और बुक वैल्यू पाँच रुपये पाँच सौ तीस रुपये है। तो अभी भी आप इसमें एंट्री ले सकते हैं, ओवरबॉट जोन बिल्कुल भी नहीं है, फेस वैल्यू दस रुपये है। अभी चलिए और भी डिटेल्स जाने हैं। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक ने अपने बावन वीक का जो हाई था चार सौ पचहत्तर रुपये, उसके करीब क्लोजिंग दिया था चार सौ अड़तीस रुपये पे, और इन्होंने अपने बावन वीक का जो हाई था 475 उसको ब्रेक कर दिया है आज, और बड़ी अच्छी क्लोजिंग आज हमें देखने को मिल सकती है। इस स्टॉक ने 28 मई को अपना जो लास्ट मंथ का हाई था चार सौ पैंतीस रुपये, उसके भी ऊपर जाकर क्लोजिंग दिया है। तो अब इसमें बड़ी तेज़ी बन रही है और आगे भी तेज़ी रहेगी। और करंट मंथ करंट वीक का जो हाई था उसको भी ब्रेक किया है। तो यहाँ पे बहुत सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, ये स्टॉक अपने 50 EMA के बहुत ऊपर जाकर क्लोजिंग देगा आज, और यहाँ पे parabolic stop and reverse trend भी अपर साइड पे लगा हुआ है। और इसमें अभी और भी डिटेल्स देखते हैं। देखिए मैं आपको ये देखिए जो चेक लिस्ट है वो दिखा देता हूँ। इंट्रिंसिक वैल्यू, करंट वैल्यू जो है इंट्रिंसिक वैल्यू से कम है, रिटर्न भी बहुत अच्छा है, डिविडेंड अट्रैक्टिव डिविडेंड नहीं देती कंपनी, एंट्री पॉइंट सही है, अभी भी आप इसमें एंट्री ले सकते हैं, ओवरबॉट जोन बिल्कुल भी नहीं है और ना ही इसमें A S M J S M list में इंक्लूड है ये स्टॉक। अब देखिए डिफ़ॉल्ट होने की प्रोबेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है, क्वालिटी चेक में भी पास है, ग्रोथ स्कोर भी बहुत अच्छा है। इसको, इस स्टॉक को 12 एनालिस्ट ने कवर किया है, जिसमें से 41% बाय के लिए बोल रहे हैं। और अब इसमें देखिए एक अनुमानित जो प्राइस होता है, अगर कंपनी अच्छा परफॉर्म करती है तो यहाँ पे जो है हाई जो बनाएगा जनवरी 2022 तक पाँच सौ छियासी रुपये है, लेकिन मुझे लगता है ये पाँच सौ छियासी का जो लेवल है आपको बहुत जल्दी देखने को मिल सकता है, जिस हिसाब से इसमें परफॉर्मेंस अभी देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे मीडियम ये सब तो कोई मतलब ही नहीं, इतना नीचे नहीं जाएगा दोस्तों। ये एक अनुमानित है, आप इस पे हंड्रेड परसेंट भरोसा नहीं कर सकते। जो पुराना रिकॉर्ड है उसके हिसाब से यहाँ पे हमें नज़र आ रहा है। दोस्तों तो सिर्फ video देख के इन्वेस्टमेंट ना करें, आप अपना research करें, अपने financial advisor से सलाह लें, तभी किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करें। चलिए दोस्तों, video अच्छा लगा हो तो video लाइक करना और चैनल तो ऑलरेडी सब्सक्राइब कर ही लिए होंगे, लेकिन बेल आइकन को भी प्रेस करके रखना, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे और ऐसे न्यूज़ आप मिस कर देंगे और उसका फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ, तब तक ले बाय बाय, thank you.